नमस्कार, जय श्री राम। मैं दीपन तिवारी, ज्योतिषाचार्य, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel Hora Shastra astrology में। मित्रों, क्या आप रोग से ग्रस्त हैं? अगर आपको किसी न किसी प्रकार की बीमारी बनी रहती है, एक बीमारी ठीक होती है, दूसरी बीमारी प्रारंभ हो जाती है, आप बहुत दिन से बीमार हैं, आपके रोग का पता नहीं चल पा रहा है, तो आप अपनी कुंडली का विश्लेषण जरूर करा लें। क्या आपकी कुंडली का अष्टम भाव पीड़ित है? ऐसा तो नहीं आपके अष्टम भाव में राहु बैठा हो, या फिर आपको राहु की महादशा चल रही हो, या फिर अष्टम भाव में राहु का गोचर हो। आप अपनी कुंडली का एक बार विश्लेषण जरूर करा लें। अगर आपको राहु की महादशा चल रही होगी तब आप बीमार हो सकते हैं, या फिर अष्टम भाव में राहु बैठा हो तब भी आप बीमार हो सकते हैं, या फिर अष्टम भाव में राहु का गोचर हो तब भी आप बीमार रह सकते हैं। अष्टम भाव पीड़ित होगा या अष्टमेश पीड़ित होगा तब भी आप बीमार रह सकते हैं। एक बार अपनी कुंडली का विश्लेषण जरूर करा लें। जय श्री राम।